नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VIDYANJALI IAS के POLITICAL SCIENCE डिस्कशन में। दोस्तों हमने ये स्टार्ट किया है और इसकी आज ये पहली क्लास है। जीएस तो हमारा पहले से चल रहा है, इसमें हम स्टार्ट कर रहे हैं POLITICAL SCIENCE के जो ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर्स है, और आज हमने इसका पहला पेपर जो स्टार्ट किया है जिसको हम सॉल्व कर रहे हैं वो है PGT POLITICAL SCIENCE 2014 और जो दिल-, दिल्ली का है, ठीक है, DSSSB का, ठीक है। और इसका हम यहाँ पर डिटेल, डिटेल डिस्कशन करेंगे और इसका प्रॉपर एनालिसिस करेंगे और उस हिसाब से हम इसको करेंगे कि आपको जो ये वाला पेपर तो आपको सॉल्व हो ही जाए, बाकी ऐसे रिलेटेड टॉपिक से जब कोई क्वेश्चन आएगा तो आप उन क्वेश्चंस को भी अटेम्प्ट कर पाएँगे और उसको भी करेक्ट कर पाएँगे। प्लस हम यहाँ ये भी जानेंगे कि क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने की और क्या-क्या ट्रिक्स होती हैं कि यदि जब हमको नहीं आता, हल्का सा आइडिया होता है, और उस कंडीशन में भी हम क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके उसको करेक्ट कर सकते हैं। ये PART 1 है। हम कोशिश करेंगे कि मीन्स एक क्लास में 5 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे और उसका डीप एनालिसिस करेंगे डिटेल में। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है वो मीन्स आज का जो पहला क्वेश्चन है वो यहाँ पर नंबर डला हुआ है 101। तो एक्चुअली में दोस्तों ये जो एग्ज़ाम था सीरीज़ ए का, उसमें क्वेश्चंस जो स्टार्ट हो रहे हैं POLITICAL SCIENCE के 101 से स्टार्ट हो रहे हैं। तो कोर POLITICAL SCIENCE की अगर हम बात करें ओसो 2014 के पेपर की, तो उसमें ये फर्स्ट क्वेश्चन है कोर POLITICAL SCIENCE का। बाकी जीएस और जो एप्टीट्यूड रीजनिंग वगैरह आता है उससे पहले ये इतने सारे 100 क्वेश्चंस वो उसमें होते हैं फर्स्ट पार्ट में, जो कि second part core POLITICAL SCIENCE का होता है। और ये क्वेश्चंस जो भी हम यहाँ डिस्कस करेंगे वो केवल पीजीटी के लिए ही इंपॉर्टेंट नहीं होंगे, जैसा कि आप जानते हैं ये इंपॉर्टेंट होंगे आपके नेट के लिए, जेआरएफ के लिए, या कोई अदर एग्जाम जो होता है जो POLITICAL SCIENCE से रिलेट करता है। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। The term city state is generally associated with. जब भी हम City State की बात करते हैं तो ये किससे रिलेट करता है, मीन्स कहाँ से इसका उदय हो रहा है, इसका, इसका ओरिजिन कहाँ से हो रहा है। तो देखो इसका उदय होता है Ancient Greece से, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर जो City State थे, छोटे-छोटे जो स्टेट थे, उनको City State कहा गया था। अब हम आते हैं इसके डीप एनालिसिस पर, ठीक है। डीप एनालिसिस की जब हम बात करेंगे तो जो City State होता है वो कैसा होना चाहिए, जब हम उसकी परिभाषा की बात करें कि what is an city state, what is a city state है क्या, ये इंडिपेंडेंट होना चाहिए। इंडिपेंडेंट का मतलब ये हुआ कि वो उसके पास कहीं और से उसके अंदर इंटरफेरेंस ना हो, ठीक है, और उसकी जो नीड्स हैं वो मीन्स खुद से फुलफिल कर सके उनको, चाहे वो जैसे कि नेचुरल रिसोर्सेज हो गए, ठीक है, लोगों की नेचुरल नीड्स हो गई और अदर टाइप्स की जो नीड्स हो गई उनको वो वहीं से फुलफिल कर सके। नेक्स्ट इसमें होता है कि self governing country contained totally within the borders of a single city. एक देश हो लेकिन वो किसके अंदर हो, पूरा एक सिटी के अंदर समा जाए, ठीक है, तब हम उसको क्या कह सकते हैं, एक City State कह सकते हैं, ठीक है। और अब आप बात कर रहे होंगे कि भाई इतने कंट्री की बात हो रही है और इसमें वर्ड जुड़ा हुआ है एक सिटी, तो मीन्स एक शहर के बराबर का State. तो कैसा शहर भाई, देश के बराबर तो नहीं हो सकता। पूरा जो इंडिया है, we can't say that India is a city state because so huge, ये बहुत विशाल है। और इंडिया में भी क्या हो रखा है, इंडिया में जो पावर का डिवीजन है वो भी पहले सेंट्रल गवर्नमेंट है, फिर स्टेट गवर्नमेंट है, फिर जो, जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस हैं, मीन्स पावर का डिवीजन है एक फेडरल नेचर में। तो यहाँ हम इसे क्या नहीं कह सकते, City State नहीं कह सकते। इसीलिए क्या करें, वो यूजुअली स्मॉल होते हैं, इंडिपेंडेंट कंट्री होते हैं और एक सिंगल सिटी के अंदर जो है एडजस्ट करते हैं। प्लस उनके पास में फुल सॉवरेनिटी होती है, उनका खुद का कंट्रोल होता है उसके पूरे बॉर्डर के अंदर में, किसी और का उसमें इंटरफेरेंस नहीं होता, ठीक है। जबकि हम आज के हिसाब से अगर हम देखें तो देखो बहुत सारी ऐसी कंट्रीज़, बहुत सारी की क्या बात करें हम कि मोस्ट ऑफ द कंट्रीज़, कोई एक्सेप्शन आपको मिल जाएगा जो City State होगा, जबकि कैसे मल्टी ज्यूरिसडिक्शनल है, बहुत बड़े बड़े रीजन्स को उन्होंने जो है कवर कर रखा है, उनकी पॉलिटिकल पावर्स डिवाइड हो रखी हैं किसमें, एक नेशनल गवर्नमेंट में, दूसरा रीजनल गवर्नमेंट्स में, तो वो City State नहीं कहे जा सकते। और जो सिंगल सिटी की जब हम बात करते हैं तो वो कैसे फंक्शन करती है, उसकी पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और कल्चरल लाइफ जितनी भी है वो सब एक सिटी के अंदर आ जाती है। यदि हम बात करें इंडिया की, तो इंडिया में हम एक तरफ पाएँगे गुजरात में कुछ डिफरेंट कल्चर पाएँगे, अगर यहाँ कल्चर की बात हम करें तो गुजरात में अलग कल्चर पाएँगे और मणिपुर में हम डिफरेंट कल्चर पाएँगे, ठीक। दूसरी बात, गुजरात का political setup, political system is different किससे, उसके मणिपुर के सेटअप से बिल्कुल डिफरेंट है। Economy of Gujarat is different than क्या मणिपुर के से, या असम या नॉर्थ ईस्ट या आपका जम्मू कश्मीर या केरला, तो हम उनको City State नहीं कह सकते। जब हम एंशिएंट वर्ल्ड की बात करते हैं तो there had been various city states just like Rome, Carthage, Athens, Sparta, ये सब क्या होते थे, ये City State हो सकते थे, ये उनके सब क्या थे, एग्जाम्पल्स हैं। और मॉडर्न वर्ल्ड में अगर हम बात करें City स्टेट्स की तो हमें मिलते हैं मोनाको, सिंगापुर और वेटिकन सिटी। ये वो हैं जिन पर जो पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, POLITICAL SCIENCE के स्कॉलर्स हैं, वो एक मत हैं कि हाँ इनको हम City State मान सकते हैं आज के सेंस में। ठीक है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है कि आपको नेक्स्ट टाइम जब क्वेश्चन आए कि which one of the following is not a City State, तो और भी कई सारे ऑप्शन दे दे और यहाँ से किसी से पूछ ले और मॉडर्न City State में उसको काउंट कर दे। ठीक है, अब बात करते हैं कि इनका जो बहुत ज़्यादा उदय हुआ था, इनका ओरिजिन हुआ City States का, तो चौथी से पाँचवीं शताब्दी बीसी में, फोर्थ टू फिफ्थ जो सेंचुरी बीसी है, उसमें बहुत सारे छोटे-छोटे City States थे। आप अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में भी आप पाएँगे कि क्या हुआ करते थे, जनपद, जनपद हुआ करते थे। उन जनपद से बाद में बने महाजनपद, महाजनपद। तो जो छोटे-छोटे जनपद थे, ठीक है, जैसे कि हम कह सकते हैं बाद में जो हाँ, पाटलिपुत्र था, पाटलिपुत्र बाद में क्या बन गया, महाजनपद बना। पाटलिपुत्र जब बसा हुआ था ओरिजिनली, वो एक पूरी बाउंड्री वॉल के अंदर था, तो उस समय के हिसाब से हम उसको क्या कह सकते हैं कि that was a, City State in Indian sense. अच्छा, अब इसके ओरिजिन की बात करते हैं। यदि यहाँ से अगर क्वेश्चन आता है तो City State का जो ओरिजिन हुआ है वो पॉलिस वर्ड है, किसका, ग्रीक टर्म है। और इसका भी उदय कहाँ से हुआ है, एक्रोपोलिस का, जिसका मतलब क्या होता था कि पूरा गवर्नमेंट का सेंटर जो होता था एंशिएंट एथेंस में, वो यहीं पर जो है एग्जिस्ट करता था। एक्रोपोलिस होते थे या पॉलिस होते थे, वहीं से फिर जो इंग्लिश का टर्म आया City State. क्यों? क्योंकि पॉलिस या एक्रोपोलिस का जो मीनिंग था वो था City State in English. Okay, अब हम बात करते हैं कि जो City State थे, ठीक है, धीरे-धीरे, अ, एक, अ, एंशिएंट से जब हम मिडिएवल वर्ल्ड की तरफ आए तो वो बहुत ज़्यादा मीन्स आगे नहीं चल पाए और उनका एनिहिलेशन होता गया, धीरे-धीरे उनका डाउनफॉल हुआ। और जब हम थोड़ा सा बात करते हैं, जैसे इंडिया के सेंस में आप अगर देखें तो हम थोड़ा सा अभी हम बात करेंगे यूरोप की, मिडिएवल टाइम की अगर हम बात करें तो इंडिया में भी छोटे-छोटे हम कुछ City States पा सकते हैं। वो एग्जैक्ट एब्सोल्यूट सेंस में भले ही नहीं हो सकते हैं, बट, अ, रिलेट करने के लिए हम एग्जाम्पल के तौर पर देख सकते हैं। जैसे जब इंडिया इंडिपेंडेंट नहीं था तो, अ, अंग्रेज़ों के आने से पहले क्या थे, स्मॉल स्टेट्स थे इंडिया में। जैसे मैं अगर बात करूँ मुग़लों के एंड पीरियड का जब समय चल रहा है तो भरतपुर, भरतपुर मीन्स जिसको हम लोहागढ़ भी कहते हैं, लोहागढ़ क्या एक पूरी बाउंड्री वॉल के अंदर में एक शहर बसा हुआ था और सारा सिस्टम उनका वहीं पे चलता था। तो ये तो भला करो, अ, सरदार वल्लभ भाई पटेल का कि उन्होंने पूरे भारत को यूनिफाई किया, एक, एक धागे में उन्होंने पिरो दिया इन सारे मोतियों को, ठीक है। वरना भरतपुर से कोई जो है आगरा, मथुरा, पटना या इलाहाबाद, प्रयागराज सॉरी, और या लखनऊ जाता और लौट करके आकर के आज वो कहता ओ I am coming from a foreign tour, world tour, मैं वर्ल्ड टूर से वापस आ रहा हूँ, यदि आज ऐसा होता तो, तो पूरे भारत में कई सारे वीज़ा लगते, ठीक है। तो ये छोटे-छोटे स्टेट्स को सरदार वल्लभ भाई पटेल ने क्या बना दिया, एक जो है यूनिफाइड इंडिया बना दिया। जब हम एंशिएंट सिटी उसकी बात करते हैं यूरोप की, तो हमको नेपल्स या वेनिस ये भी क्या मिलते हैं, City States मिलते हैं, और इनकी भी जो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी थी बहुत बड़ी थी। अब यदि हम करेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं तो करेक्टरिस्टिक्स में हमको मिलेंगे कि ये इंडिपेंडेंट होने चाहिए, सॉवरेन होने चाहिए, इनकी पावर जो है एक लिमिटेड बाउंड्रीज़ के अंदर होनी चाहिए, एक रीजन के अंदर होनी चाहिए, इनमें किसी का इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए, पावर का डिवीजन नहीं होना चाहिए जैसे कि आज इंडिया में है स्टेट्स और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में, वो सब नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, हम कभी-कभी ऐसा भी कर सकते हैं कि जो ऑटोनोमस रीजन्स हैं या ऑटोनोमस जो टेरिटरीज़ हैं उनको भी कहीं हम यही समझ लें कि ये भी City State से नहीं, हम ऑटोनोमस रीजन को City State नहीं कह सकते। ओके, जैसे हांगकांग हो गया, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना में, चाइना का जो ऑथेंटिक नेम है वो है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। हम उसमें अगर बात करें तो हांगकांग क्या है, वो एक ऑटोनोमस रीजन तो है but it is not city state नहीं है। ऐसे ही मकाऊ एक रीजन है, नॉर्दर्न आइलैंड वाला जो रीजन है उसका यूनाइटेड किंगडम का, तो वो ऑटोनोमस रीजन तो है, वो City State नहीं है। क्यों इन ऐसा हम क्यों कह रहे हैं? ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि जब हम हांगकांग की बात करते हैं तो अपने इंटरनल मैटर्स में तो ये क्या है, सॉवरेन है, अपने डिसीजंस ले सकते हैं, बट एक्सटर्नली उन पर लागू होते हैं पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना के लॉज। ऐसे ही मकाऊ अपने इंटरनल अफेयर्स में ये सॉवरेन है, इंडिपेंडेंट है, बट इसमें रूल्स जो लागू होते हैं एक्सटर्नल अफेयर्स में वो लागू होते हैं यूनाइटेड किंगडम के, तो इसको हम क्या नहीं कह सकते, City State नहीं कह सकते। ठीक है, ये सारी बात होगी। बाकी हमको रोम में, एथेंस में, ये सब आप PDF में एक बार देख लीजिएगा, मेन मेन कॉन्सेप्ट मैं आपको यहाँ डिस्कस करता हूँ। ठीक है, जैसे एक एग्जांपल और हम देख लेते हैं कि आज के सेंस में जो जैसे सिंगापुर है, हम उसको पॉलिटिकल साइंटिस्ट जो कहते हैं या स्कॉलर्स हैं वो कहते हैं कि हाँ सिंगापुर को हम क्या मान सकते हैं, एक City State मान सकते हैं। ऐसे ही मोनाको को मान सकते हैं, वैसे ही वेटिकन सिटी को मान सकते हैं। जैसे सिंगापुर एक क्या है, एक पूरा मीन्स वर्ल्ड का एक सेकंड बिजिएस्ट सी पोर्ट भी है सिंगापुर में, ठीक है। और सिंगापुर की कैपिटल क्या, सिंगापुर। तो ये क्या है, एक शहर बसा हुआ है और उस शहर के अंदर ही इसकी सारी पावर चलती हैं और कहीं से इस पर क्या नहीं होता, इंटरफेरेंस नहीं होता। ठीक है, वो आप उसमें ये नहीं जाएंगे कि ग्लोबलाइजेशन की वजह से अब बहुत जो, जो स्टेट की पावर है, स्टेट की सॉवरेनिटी है, वो थोड़ी सी क्या हुई है, कॉम्प्रोमाइज़ हुई है। बट हम जब City State की बात करते हैं तो वहाँ पर बेसिक उसके जो फैक्टर्स हैं, बेसिक पैरामीटर्स हैं, उनको हम देखते हैं यहाँ पे।
मॉडर्न City State की जब हम बात करेंगे तो कुछ लोग मीन्स जो एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट की community है वो कभी-कभी मकाऊ को, हांगकांग को, दुबई को या अबू धाबी को या इसी जो यूनाइटेड स्टेट्स सॉरी अरब अमीरेट्स के अंदर जो है उनको कभी-कभी कह देते हैं कि ये क्या है, ये भी City State है। बट जो होल पॉलिटिकल साइंटिस्ट community है वो इस पर एग्री नहीं करते, वो केवल मोनाको, सिंगापुर और वेटिकन सिटी को ही मॉडर्न City State मानते हैं। अब हमने बात स्टार्ट की थी कहाँ से, City State से। और City State हम कहाँ से आया, ग्रीक से, ठीक है, ग्रीक वर्ड से आया, एक्रोपोलिस से, ठीक है। अब हम जान लेते हैं थोड़ा सा ग्रीस का क्या मैटर है। ग्रीस को कहा जाता है क्रेडल ऑफ वेस्टर्न सिविलाइजेशन का क्रेडल कहा जाता है इसको, बर्थ प्लेस ऑफ डेमोक्रेसी का बर्थ प्लेस कहा जाता है इसको। ओलंपिक गेम्स का जन्मदा-, जन्मदाता यही है, यहीं से स्टार्ट हुए थे। और ये इसकी बहुत सारी मीन्स एक, आ, फ्लरिशिंग एंशिएंट हिस्ट्री और मैग्निफिसेंट टेम्पल्स के लिए भी ग्रीस को जाना जाता है। तो हमने देख लिया कि जब ग्रीक City State की बात हुई तो उसमें बहुत कुछ देखा कि वो होते क्या हैं, ठीक है, <clears throat> उनकी, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स वगैरह हमने देख ली, उसका ओरिजिन कहाँ से हुआ ये हमने देख लिया, मॉडर्न में कहाँ कहाँ तक हमको जो, अ, City States नज़र आते हैं वो सब हमने देख लिए। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपना second question. Plato fixed the population of an ideal state. Plato के लिए जो एक आइडियल State था उसकी पॉपुलेशन उसने क्या फिक्स की थी? तो Plato ने फिक्स की थी दोस्तों 5040 persons, 5040 लोग, बोलो लगभग इतने लोग इसमें होने चाहिए एक आइडियल State में। आइडियल State का मतलब Plato कहता था कि सबसे एक बेस्ट State जिसको हम इमेजिन कर सकते हैं। और Plato फिर कैसा आदमी है? आइडियलिस्ट है, ठीक है, आइडियलिज्म की बात करेगा। तो अकॉर्डिंग टू Plato पॉपुलेशन कितनी थी? 5040 थी, ठीक है। और Plato क्या चाहता था? वो आइडियल रूलर्स चाहता था। वो कैसे होने चाहिए थे उसकी सेंस में? फिलोसोफर किंग्स। तो फिलोसोफर किंग्स की जो कॉन्सेप्ट था वो किसने दिया? वो Plato ने दिया, ठीक है। ये सब आप देख लेंगे। और वो कैसा चाहता था कि जो फिलोसोफर किंग है वो मोस्ट वाइज होगा, मोस्ट वाइज होगा, वो सेल्फलेस भी होगा, वो वर्चुअस भी होगा, गुणवान भी होगा। ये ऐसा राज्य स्थापित करना चाहता था कौन? Plato. अब बात हम करते हैं जब Plato एक आइडियल State की बात करता है तो Plato के लिए आइडियल State था क्या? देखो, एक तो प्लोटे, Plato के जो आइडिया थे वो आइडियलिस्ट थे, मीन्स जो जितना हम फिलोसॉफिकली सोच सकते हैं। आइडियलिज्म से निकल करके आया आइडियलिस्ट। इसका मतलब होता है what should be, क्या होना चाहिए। वो इस बात पर फोकस नहीं करते कि क्या है। ऐसे ही आइडियाज होते हैं utopian ideas. Utopian ideas are some kinds of ideas which can, which, which, which are, um, uh, something impossible to implement on ground. ऐसे आइडियाज़ को हम यूटोपियन आइडियाज़ बोलते हैं। जैसे Plato का जो रूलर है वो कैसा होना चाहिए? फिलोसोफर होना चाहिए, बुद्धिमान होना चाहिए। और Plato के आइडियल State में और क्या है? एजुकेशन को सुप्रीम अथॉरिटी दी है उन्होंने, एजुकेशन को बहुत मीन ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया है Plato ने।
जबकि वो ये कहता है कि एजुकेशन के दम पर ही हम बेस्ट रूलर आज जो है स्टैब्लिश कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेंस में भी यदि हम देखें तो एजुकेशन का बहुत बड़ा रोल है सोसाइटी में पीस, सिक्योरिटी या डेवलपमेंट या इकोनॉमिक डेवलपमेंट प्राप्त करने के लिए। और दूसरी बात क्या कहता है Plato अपने आइडियल State में, the spirit of justice is supreme. Plato अपने जो आइडियल State में जस्टिस को क्या मानता है, वो सुप्रीम मानता है, जस्टिस की इस्टेब्लिश करना चाहता है। तो हमने देख लिया कि आइडियल State क्या है और वो Plato का State है, यूटोपियन आइडियाज उसमें है, और Plato का आइडियल State की क्या-क्या खासियत है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। तो यहाँ से क्वेश्चन आएगा, आप आसानी से लगा पाएंगे। नेक्स्ट हम क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 103, अकॉर्डिंग टू Aristotle. Aristotle के अकॉर्डिंग State कैसा है, State का नेचर कैसा है, एक्चुअल में वहां से क्वेश्चन है कि nature of state according to Aristotle. ठीक है, आपको यदि ये नहीं पता है तब भी आप एक बार देखिए, आप गौर कीजिए कि Aristotle कैसे, कौन था, एक तार्किक व्यक्ति था, राशनलिस्ट था, जो राशनैलिटी में बिलीव करता था, तर्कवाद में। ठीक है, तो जो तर्कवादी व्यक्ति होते हैं, जो बहुत ज़्यादा लॉजिक की बात करते हैं, क्या आपको लगता है कि वो डिवाइन में बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं? क्या वो ये कहेंगे कि जो State है वो भगवान की देन है, ऐसा कुछ कहेंगे? नहीं। तो आपको यदि नहीं आता है क्वेश्चन तब भी आप ऐसे इसको लॉजिकली इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो पहला statement हमारा क्या हो जाता है, रॉन्ग। दूसरी बात, जो व्यक्ति Aristotle है वो, जो टिपिकली क्या है, वो, वो बायोलॉजी में इंटरेस्ट रखने वाला व्यक्ति था। ठीक है, तो हमेशा वो चीज़ों को किससे रिलेट करेगा, नेचर से रिलेट करेगा। नेचर से जब वो रिलेट करेगा तो उसको आर्टिफिशियल तो नहीं कह सकता। क्यों? क्योंकि Aristotle तो नेचर को जोड़ के देख रहा है State से, और State को रिलेट कर रहा है वो नेचर से, तो वो आर्टिफिशियल नहीं बताएगा। दूसरी बात, creation of force. क्या Aristotle जैसा बायोलॉजिस्ट आदमी, व्यक्ति जो बायोलॉजी में, साइंस में इतना बिलीव करता है, वो ये कह देगा कि नहीं इसको फोर्स से? और Aristotle तो हमेशा बात करता है किसकी, एथिक्स की बात करता है। तो आर्टिफिशियल क्रिएशन बाय फोर्स, जो जब वो एथिक्स की बात करता है, मोरालिटी की बात करता है, वर्च्यू की बात करता है, गुड की बात करता है, तो वो फोर्स के द्वारा State का एस्टेब्लिशमेंट तो बिल्कुल नहीं बताएगा। अब बचा क्या हमारे पास, natural institution. तो State क्या है, एक natural institution है अकॉर्डिंग टू Aristotle. ठीक है, अब इसका एक्सप्लेनेशन हम देख लेते हैं कि Aristotle के व्यूज़ क्या हैं State पर। तो Aristotle के अकॉर्डिंग State क्या है, नेचुरल है, वो प्राकृतिक है। प्राकृतिक कैसे है, देखो अकॉर्डिंग टू हिम वो क्या कहता है कि जो नेसेसरी कंडीशंस होती हैं ऑल ह्यूमंस के लिए, उन सबको कौन प्रोवाइड करवा सकता है, वो State प्रोवाइड कर, करवा सकता है। जैसे क्या कोई व्यक्ति अकेला जंगल में उसको छोड़ दिया जाए तो जो मनुष्य है क्या वो रह पाएगा? तो अकॉर्डिंग टू Aristotle, वो व्यक्ति नहीं रह, नहीं रह पाएगा। दूसरा जो Plato है, भाई इसी परंपरा का व्यक्ति है, वो भी क्या कह रहा है कि ही डज नॉट डिफ्रेंशिएट। जैसे Plato कहता है इनके गुरुजी, तो वो भी कहता है कि हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते बिटवीन State और सोसाइटी में इन अ सिमिलर फैशन जैसे consider it to be essential for good और गुड लाइफ। ठीक है, जैसे सोसाइटी इसेंशियल है एक गुड लाइफ के लिए, वैसे ही State भी इसेंशियल है। इसेंशियल बात हो रही है, गौर कीजिएगा इस बात पर, यहाँ इंपॉर्टेंट की बात नहीं हो रही है। एसेंशियल और इंपॉर्टेंस में अंतर होता है। एसेंशियल वो है, जैसे मैं कहूँ एसेंशियल, तो हमारे लिए जो ऑक्सीजन है ओ टू, वो एसेंशियल है। ठीक है, हम कहें कि हाउस, रहने के लिए घर, वो इंपॉर्टेंट है, हाँ उसके बिना जिंदा रह सकते हैं, लेकिन ऑक्सीजन के बिना जिंदा नहीं रह सकते, तो ये हो गया एसेंशियल। ठीक, अब हम बात करते हैं तो State जो है वो सारी की सारी जो गुड कंडीशंस ऑफ लाइफ होती हैं वो हमको प्रोवाइड करवाता है। जैसे एक एग्जाम्पल के लिए हम ले सकते हैं, जो Aristotle चीज़ों को जो जोड़ करके देखता है कि लोगों की ज़रूरतें पूरी नहीं हो रही थी, तो उन्होंने इस्टेब्लिश की क्या, फैमिली। फैमिली से भी काम नहीं चला और ज़्यादा उनकी नीड्स थी, तो उन्होंने बनाए विलेज। विलेजेस से भी काम नहीं चला, तब उससे निकल करके आया State. इसीलिए ये City State की बात हो रही है वहाँ पर जो ऊपर हुई थी। ठीक है, तो इस, इसका मतलब जैसे फैमिली नेचुरल है वैसे ही विलेज नेचुरल है, और जैसे विलेज नेचुरल है वैसे ही State नेचुरल है, क्योंकि इस नेचुरल से बना ये और इस नेचुरल से बना ये। क्लियर हो गई बात? मीन्स ये एक चीनी का दाना, ठीक है, शुगर का पार्टिकल, जब ये शुगर है तो इसके बहुत सारे लार्ज बड़े-बड़े पार्टिकल से मिलकर के बना, क्या ये शुगर नहीं होगा? हाँ। तो उसी हिसाब से ये क्या करता है, जो Aristotle है डिफाइन करता है State को कि वो भी एक नेचुरल है, ठीक है, और वो इंपॉर्टेंट भी है और नेचुरल भी है। तो बाकी जो अदर सोसाइटीज़ होती हैं, ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, उनमें मनुष्य की सारे के सारे जो नीड्स होती हैं वो फुलफिल नहीं हो सकती, लेकिन सारी की सारी नीड्स फुलफिल हो सकती हैं कहाँ पर? State में। इसलिए State एग्जिस्टेंस में आया। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा कि नेचुरल ह्यूमन से उसने कैसे इसको, इसको जो है जोड़ करके देखा। तो देखो उसकी बात करें कि वो कहता है कि एनिमल और ह्यूमन में जो बेसिक डिफरेंस है वो क्या है। नेचुरली तो हम देखेंगे तो दोनों सेम हैं, दोनों की बॉडी है, खाना खाते हैं वगैरह वगैरह, मूवमेंट करते हैं और जो है अपने बच्चों को जन्म देते हैं, वो सब सेम है। लेकिन इनको जो डिफरेंस डिफरेंट बनाती है ह्यूमंस को, ह्यूमन बीइंग को डिफरेंट बनाती है, वो है इनकी डिज़ायर और इनका sense of living for a good life. तो ये एक डिज़ायर है इनके पास में, ह्यूमन के पास में, और वो एक गुड लाइफ जीना चाहते हैं। वो इनको एनिमल से, बाकी एनिमल से क्या बनाती है, डिफरेंट बनाती है। और इसी वजह से इन्होंने इस डिज़ायर की वजह से, इस सेंस ऑफ गुड लिविंग की, गुड सेंस ऑफ लिविंग की वजह से जो ह्यूमैनिटी के लिए क्या निकल करके आया, एग्जिस्ट करता है, क्या State एग्जिस्ट करता है। ठीक है, ये हमने यहाँ पर देखा। दूसरी बात, ये हमने अभी डिस्कस कर लिया कि वो एक टिपिकल बायोलॉजिस्ट है और वो ये बात भी कहता है कि जब हम किसी टुकड़े को, एक बड़े पार्ट को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट करके देखते चले जाते हैं बायोलॉजी में, डाइसेक्शन बग-, डाइसेक्शन वगैरह करके, तो वैसे ही जब हम State को छोटे-छोटे टुकड़े करते चले जाएंगे तो हमको कहाँ मिलेगी, वहाँ पर इंडिविजुअल आ जाएगा, इंडिविजुअल से आगे फैमिली आ गई और फैमिली से आगे आप, आपकी आ गई विलेज आ गया। ठीक है, तो इस हिसाब से हम कह सकते हैं जो Aristotle था वो ऐसी ही स्टडी पर जोर देता था, उन्होंने ऐसी स्टडी पर क्या किया, फोकस किया। अब हमने देख लिया कि Aristotle के अकॉर्डिंग State कैसा है, वो नेचुरल है और वो जैसे फैमिली की नीड होती है वैसे ही विलेज की नीड है और वैसे ही विलेज से बन मिल करके बना आपका जो है State. ठीक है, अब नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी, The Marxist hold that. Marxist, Marxist जो लोग हैं वो क्या मानते हैं State को, कि क्या State एक class structure है। देखो, जो मार्क्सिस्ट हैं वो सोसाइटी को क्लास में बांटते हैं, वो ये नहीं कहते कि State एक class structure है। ठीक है, दूसरी बात, State represents only workers. क्या State workers को रिप्रेजेंट करता है? ये तो कभी नहीं कहा मार्क्स ने। मार्क्स तो कहता है कि भाई State जो है वो तो, अ, जो, अ, पावरफुल लोग हैं, जो कैपिटलिस्ट हैं, जो, अ, पैसे वाले हैं, रिच पीपल हैं, उनके लिए एक इंस्ट्रूमेंट है, तो उसमें workers का तो कोई रिप्रेजेंटेशन ही नहीं है। दूसरी बात, State represents the entire community. क्या जो State है एंटायर community को जो है रिप्रेजेंट करता है? नहीं। मार्क्सिस्ट लोग हैं वो तो ये कहते हैं कि State workers को तो रिप्रेजेंट करता ही नहीं है, वो तो कैपिटलिस्ट का को रिप्रेजेंट करता है, उनके लिए एक इंस्ट्रूमेंट है। किन के लिए? जो रिच पीपल हैं, जो कैपिटलिस्ट हैं, उनके लिए State एक इंस्ट्रूमेंट की काम कर, के तरह काम करता है। ऐसी थ्योरी को हम इंस्ट्रूमेंटलिस्ट थ्योरी भी कहते हैं। तो ये कहता है कि State is a power system, और उस power system का यूज कौन करता है? उस power system का यूज करते हैं जो पावरफुल लोग हैं, जो कैपिटलिस्ट लोग हैं। ठीक है, अब हम देख लेते हैं इसका थोड़ा सा, आ, जो है एक्सप्लेनेशन। मार्क्स ने कहा कि State is the most powerful economically dominant class है। ठीक है, वो अपने आप में एक क्लास, कैसी क्लास है? वो मोस्ट पावरफुल क्लास है। कैसे? कि जो बुर्जुआज लोग हैं वो उसके थ्रू क्या करते हैं, सोसाइटी पर डोमिनेंस स्थापित करते हैं, उसको पूरी सोसाइटी को कंट्रोल करते हैं। इकोनॉमिकली जो इन्फ्लुएंस पीपल होते हैं, जो डोमिनेंट होते हैं, उनका पर्पज अपने ऑब्जेक्टिव्स को सिद्ध करना होता है। और इसी थ्योरी को कहा जाता है इंस्ट्रूमेंटलिस्ट थ्योरी ऑफ State, कि State क्या है, एक इंस्ट्रूमेंट है पावरफुल लोगों के लिए, और यही उसका कैरेक्टर भी है। ठीक है, तो अब हम इसमें अगर हम बात करें तो जो जो मार्क्सिस्ट हैं, ठीक है, वो कहते हैं कि देखो जो सोसाइटी है वो दो पार्ट में बटी हुई है, दो मेन क्लासेस हैं सोसाइटी की। एक क्लास है पैसे वालों की, रिच की, और दूसरी क्लास क्या है, दूसरी क्लास है गरीब लोगों की। इसको लेकर के वो अपना जो है अपनी स्टडी को आगे बढ़ाते हैं। और दूसरी बात आगे चल कर के वो कहते हैं, जो मार्क्सिस्ट हैं या मार्क्स हैं, वो कहते हैं कि देखो एक तरफ आदमी हो गया जो है पुअर, पुअर पीपल हो गए, और दूसरी तरफ हो गए रिच पीपल। इन दोनों के जो इंटरेस्ट हैं वो एक दूसरे के अगेंस्ट में हैं, और इसीलिए इन दोनों के बीच में हमेशा क्या चलते रहती है कि उनके बीच में कन्फ्लिक्ट चलता रहता है, और वो ऐसा कन्फ्लिक्ट है जो कभी सॉल्व नहीं होने वाला, इररिकॉन्सिलेबल है, ठीक है, और उससे जो कन्फ्लिक्ट हैं वो बढ़ते चले जाते हैं। ये हमें उसमें देखने को मिलता है। तो एक तरफ तो क्लास हो गई कौन सी, कैपिटलिस्ट की क्लास, और कैपिटलिस्ट में भी वो कहते हैं कि कैपिटलिस्ट के साथ में शामिल है कौन, स्टेट। तो स्टेट और कैपिटलिस्ट को वो सेम बता रहा है, ठीक है, और वो कह रहा है कि जो कैपिटलिस्ट क्लास है वो अब इस स्टेट की मशीनरी को यूज करती है गरीब लोगों को, वर्किंग क्लास को दबाने के लिए। स्टेट की मशीनरी क्या है, पुलिस हो गई, आर्मी हो गई, जो फोर्स का यूज करते हैं गरीब लोगों को अपने कंट्रोल में करने के लिए, ठीक है। तो स्टेट कैसे यूज हो रहा है, वो एक इंस्ट्रूमेंट की तरह यूज हो रहा है, किसको एक्सप्लोइट करने के लिए, वर्किंग क्लास को। तो वो कह रहे हैं कि यदि स्टेट के पास ये इंस्ट्रूमेंट ना हो तो वो उसका जो वर्किंग क्लास है उसका एक्सप्लोइटेशन भी नहीं कर पाएंगे। ये हमने देख लिया। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 105 और question number 5, the statement that the state is an ethical institution, कि स्टेट एक कैसा इंस्टीट्यूशन है, ethical, which is indispensable for the full moral development of man is attributed to, कि स्टेट एक ethical institution है और वो ज़रूरी है किसके लिए, फुल मोरल डेवलपमेंट के लिए, मनुष्य के फुल मोरल डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है, एसेंशियल है, ठीक है, और उससे अलग नहीं कर सकते उसको। तो ये कौन से थ्योरिस्ट इस बात को कहेंगे, देखो आप इसको एलिमिनेट कर सकते हैं इंडिविजुअलिस्ट को। कैसे, जो इंडिविजुअलिस्ट हैं वो स्टेट को इंपॉर्टेंस ना दे करके एक व्यक्ति को इंपॉर्टेंस देते हैं, तो ये तो हो ही नहीं सकता। अनार्किस्ट की हम बात करें तो अनार्किस्ट लोग कौन, जो स्टेट को चाहते ही नहीं है, वो ये कहते हैं कि स्टेट तो होना ही नहीं चाहिए, तो वो स्टेट की इतनी तारीफ कैसे कर सकते हैं कि वो ये कह दें कि नहीं स्टेट के बिना तो ह्यूमन का डेवलपमेंट ही नहीं हो सकता, तो ये तो कह ही नहीं सकते। दूसरी बात, मार्क्स जो है वो भी स्टेट को क्या मान रहा है, एक एक्सप्लोइटेशन का इंस्ट्रूमेंट मान रहा है, और वो ये कह रहा है कि एक स्टेज ऐसी आएगी जो कम्युनिज्म की, कि जब स्टेट समाप्त हो जाएगा, तो ये तो कह ही नहीं सकता, तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। तो बचा हमारे पास क्या, आइडियलिस्ट। अभी जो हम ऊपर डिस्कस करके आए थे जिसमें Aristotle की हमने बात की, ठीक है, और हमने उसमें बात की थी Plato वगैरह की भी, कि ये उसी परंपरा के लोग हैं जो यूटोपियन आइडियाज़ रखते हैं, आइडियलिस्ट होते हैं। तो आइडियलिस्ट कौन, आप इसको बिल्कुल बेसिक भाषा में अगर समझें, आइडियलिस्ट वो जो 100% तारीफ करेंगे, ग्लोरीफाई करेंगे किसको? State को। वो ये कहेंगे कि State के बिना तो कुछ संभव ही नहीं है, तो उसको कहेंगे हम आइडियलिस्ट। ऐसे लोगों को जो State को क्या मानते हैं, सुप्रीम मानते हैं कि State बिना काम चल ही नहीं सकता। तो इसीलिए आइडियलिस्ट जो थ्योरी है उसको हम कभी-कभी एब्सोल्यूट पावर थ्योरी भी कह देते हैं, जो State को क्या मानती है, एक ethical institution मानती है कि उसके बिना काम नहीं चल सकता। अब आइडियलिस्ट थ्योरी है उसके अलग भी नाम है, जैसे एब्सोल्यूटिस्ट, एब्सोल्यूटिस्ट थ्योरी हो गई, फिलोसॉफिकल थ्योरी हो गई या मेटाफिजिकल थ्योरी हो गई। यदि हम पहली वाली की बात करें एब्सोल्यूटिस्ट की, ठीक है, तो वो क्या कहते हैं कि theory vest absolute power in the state में, कि अब कोई पावर ऐसी नहीं है जो State में नहीं होगी, सारी पावर State में, कुछ नहीं छोड़ा, सारी पावर दे दी State को। तो भैया ये तो क्या कहेंगे, ethical कहेंगे ऐसे इंस्टीट्यूशन को, वो नैतिक है वो तो, क्योंकि State की तारीफ उनको करनी है। दूसरा, जब हम मेटाफिजिकल की बात हम करते हैं तो वो इसको जोड़ देते हैं क्या कि ये स्ट्रेस करते हैं किस बात पर, एक्सप्लेन्स कैसे कि states nature in philosophical terms में बताते हैं कि State तो होना ही चाहिए, State के बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता, ठीक है। जैसे कि Plato हो गए, Aristotle हो गए, ये भी किसकी तारीफ करेंगे, ये भी State की तारीफ करेंगे। और वो क्या कहते हैं कि State एक सेल्फ सफिशिएंट एंटिटी है जो पूरी सोसाइटी की तरह ही है और सोसाइटी की सारी नीड्स को पूरी करती है। तो ये हो गई वो वाली थ्योरी। अब हम बात करते हैं कि मॉडर्न टाइम्स में आइडियलिज्म को लेकर के कौन-कौन ऐसे लोग हुए जिन्होंने इसको सपोर्ट किया। तो पहले तो एक देखने को मिल रहे हैं हमको जर्मनी के इमैनुअल कांट। तो अब आपके क्वेश्चंस यहाँ से भी कनेक्ट हो सकते हैं। जब आप कनेक्ट करके पढ़ेंगे दोस्तों तो मैं पक्का बता रहा हूँ आपका चाहे वो नेट हो या जेआरएफ हो या अदर पीजीटी वगैरह के एग्जाम्स हो आपके निकलेंगे, ठीक है। मैंने इसी तरीके से रिलेट किया और स्टडी हम आ, करते रहे और उसी की वजह से हमने यूपीएससी वगैरह या जो पीजीटी हो गया, नेट वगैरह हो गया, ठीक है, ये सब हमने क्वालिफाई किया। But his concept was glorified by Hegel. देखो स्टार्टिंग कौन कर रहा है आइडियलिज्म की, इधर मॉडर्न, मॉडर्न टाइम्स की बात हो रही है, एंशिएंट की नहीं। एंशिएंट में तो Plato हो गया, Aristotle वगैरह हो गया, लेकिन मॉडर्न टाइम में जो उस, उसको जो स्टार्टिंग कर रहा है वो कर रहा है इमैनुअल कांट, और उसको फिर ग्लोरीफाई कर दिया, बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाया, वो बढ़ाया किसने, हीगल ने, ठीक है। तो आइडियलिस्ट थ्योरी की जब हम बात करते हैं उसकी अपनी एक लॉन्ग हिस्ट्री है, ठीक है, और उसके जो एक्सपोनेंट्स हैं वो ट्रेडिशनल सेंस में भी रहे हैं और मॉडर्न सेंस में भी रहे हैं, ठीक है। और इन्हीं जब ये आइडियलिस्ट हैं वो कहते हैं कि जो State का एग्जिस्टेंस है सर वो एग्जिस्ट करता है इंडिपेंडेंट will की वजह से, और State की अपनी एक पर्सनैलिटी होती है जैसे कि ह्यूमन की होती है। तो देखो कितनी तारीफ ये कर रहे हैं उसकी। और जो State है वो रिस्पॉन्सिबल होता है for development welfare of individual. तो फिर क्या कह रहे हैं कि देखो State की ज़रूरत क्यों है, क्योंकि उससे ह्यूमन का डेवलपमेंट होगा। तो ये कुल मिलाकर ये क्या सिद्ध करना चाह रहे हैं, ये सिद्ध करना चाह रहे हैं कि यार State तो हमारे लिए आवश्यक है। तो ये इसी को हम थ्योरी को कहते हैं आइडियलिस्टिक थ्योरी, ठीक है। दूसरी बात, state is supreme, all individual have to obey the state. और सबके लिए क्या है, State सुप्रीम है और सबको इसे ओबे करना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वो हमारे भले के लिए है, ठीक है।
और जो एक्सपोनेंट्स कौन-कौन रहे हैं आइडियलिस्ट थ्योरी के, देखो एक तो इमैनुअल कांट रहे, जब ऐसा क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, एक हीगल हैं, टी एच ग्रीन है, बोसांके हैं और फिक्टे हैं। तो इस प्रकार से पहले भी क्वेश्चन आया है NET/JRF में, पीजीटी वगैरह में कि निम्नलिखित में से कौन, which one of the following is not a idealist, ठीक है। तो यहाँ से आप उनको सॉल्व कर सकते हैं। अब एक बार हम देख लेते हैं कि आइडियलिज्म जो है वो है क्या और उसकी थ्योरी क्या है, उसके फीचर्स क्या हैं, उसके करेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हैं। देखो तो एक तो पहली बात करेंगे वो क्या कि state is an ethical institution, तो वो सबसे उसको कनेक्ट करके बताएँगे, इस, इस, उसे फैमिली से, विलेजेस से, और ये बताएँगे कि स्टेट के बिना काम नहीं चल सकता। दूसरा, state is man's best friend, man का बेस्ट फ्रेंड है, क्यों? क्योंकि उसकी सारी की सारी ज़रूरतें पूरी करता है, सारी की सारी जो उसकी एक्टिविटीज़ हैं वो स्टेट के अंदर होती हैं, और जो ह्यूमन की बेसिक नेसेसिटी है वो सारी की सारी उसमें पूरी होती है, उसका डेवलपमेंट होता है स्टेट के अंदर में, ठीक है। और स्टेट का खुद का जो एक्टिविटीज़ हैं, स्टेट की एक्टिविटीज़ हैं, वो भी इंडिविजुअल के वेलफेयर पर फोकस्ड होती हैं, तो ऐसे कह देंगे ये। दूसरा, state has got its independent will and personality, state की अपनी एक इंडिपेंडेंट जो है विल है, और सॉरी वो इंडिपेंडेंट विल है और पर्सनैलिटी भी है, जैसे कि एक मनुष्य की होती है, ठीक है। दूसरा वो क्या कहेंगे, state is creator and protector of rights of the individuals, individual के राइट्स को क्रिएट भी करता है और उनको प्रोटेक्ट भी करता है। इन द सेंस आप देखिए, यदि स्टेट नहीं होता, मैं आइडियलिज्म थ्योरी के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ कि यदि स्टेट नहीं होता तो क्या होता, तो होता स्टेट ऑफ नेचर। और स्टेट ऑफ नेचर में क्या होता है, फिश जस्टिस होता है वहाँ पर, कि एक बड़ी मछली छोटी मछली को खाती चली जाती है और उससे बड़ी उससे बड़ी को खाएगी, जैसे इसको खाया इस बड़ी वाली ने, इसको इससे बड़ी है इसके लिए, इससे के लिए फिर इससे बड़ी है, ठीक है। तो एक दूसरे को वो निगल जाएँगी, तो वहाँ पर किसी को जस्टिस नहीं मिलेगा और कोई भी सुरक्षित नहीं रहेगा अल्टीमेटली। क्यों? क्योंकि सबके लिए कोई शेर है तो किसी दू-, फिर दूसरे के लिए सवा शेर भी है कोई। तो इसलिए कह रहे हैं कि स्टेट हमारे राइट्स की क्या करता है, रक्षा करता है, ठीक है। नेक्स्ट जब हम बात करते हैं कि the basis of the state is will है नॉट फोर्स, कि बोला स्टेट का जो एग्जिस्टेंस है वो लोगों की इच्छा की वजह से है, फोर्स की वजह से नहीं है, ठीक है। क्यों? क्योंकि लोगों की इच्छा है कि चोरों को पकड़ा जाए, लोगों की इच्छा है कि चोरों को सजा मिले। तो लोग चोरों को सजा इसलिए नहीं मिल रही है कि पुलिस शक्तिशाली है, नहीं, पुलिस इसलिए शक्तिशाली है कि लोग चाहते हैं कि कोई ऐसी शक्तिशाली एक पावरफुल इंस्टीट्यूशन हो जो चोर, उचक्के, बदमाश, गुंडे, टेररिस्ट इनको क्या कर सके, इनको रिटेलिएट कर सके, उनको जो है एलिमिनेट कर सके। तो आइडियलिस्ट जो है स्टेट को इस तरह से क्या करते हैं, जस्टिफाई करते हैं। Next, states should remove an obstacle to good life. और स्टेट क्या करता है, उसको क्या करना चाहिए, उसको करना चाहिए कि एक गुड लाइफ के लिए जितनी भी ज़रूरतें होती हैं और उसके बीच में जो ऑब्स्टेकल्स आते हैं, जो प्रॉब्लम्स आती हैं, उनको क्या करे, वो रिमूव करे। तो क्या करता है स्टेट? हाँ करता है, रोड्स बनवाता है स्टेट और बहुत सारी जो है बिजली, पानी, सड़क, ऐसी फैसिलिटीज़ को प्रोवाइड करता है स्टेट।
जो आतंकवादी या टेररिस्ट वगैरह होते हैं, चोर उचक्के बदमाश ये सब होते हैं, उनसे रक्षा करता है। जो बाहुबली टाइप के लोग होते हैं, अब तो आप यूपी गवर्नमेंट में आप देख सकते हैं कि बाहुबलियों के खिलाफ बड़ा मीन्स हंगामा चलता रहता है, बुलडोजर चल रहा है, तो वो किसका प्रतीक है? ये इसका प्रतीक है कि State बहुत पावरफुल है और हमारे राइट्स की रक्षा कर सकता है। Next, an individual should obey the state. हाँ, State को ओबे करना चाहिए क्योंकि वो हमारे भले के लिए है। दूसरा, state possess an organic unity. तो जैसे ह्यूमन बॉडी हो गई, ठीक है, ह्यूमन बॉडी हो गई, तो ह्यूमन बॉडी में हाथ पैर नाक कान ये जितनी भी चीज़ें हैं वो भी इंपॉर्टेंट हैं, तो पूरी बॉडी भी इंपॉर्टेंट है। तो आइडियलिस्ट क्या कहते हैं कि जैसे पूरे शरीर से ज़्यादा इंपॉर्टेंट उसका अंग नहीं हो सकता। जैसे हम कहें कि जो हमारा एक कान है, <laughs> गौर कीजिएगा, हमारा जो एक कान है क्या पूरी हमारे शरीर से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है? हाँ, कान भी इंपॉर्टेंट है लेकिन शरीर से ज़्यादा नहीं। तो ये जस्टिफाई करते हैं कि State ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंडिविजुअल नहीं, क्योंकि इंडिविजुअल से इंडिविजुअल क्या है, जो लोग हैं वो उसके अंग हैं, तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन हुआ? State हुआ, ना कि इंडिविजुअल। ये इनकी थ्योरी है। Man is a social animal, आपने सुना ही होगा कि जो Aristotle कहता है कि जो भी मनुष्य State के या सोसाइटी के बाहर रह सकता है, कहते हैं ना सोशल एनिमल है, वो या तो बीस्ट है या गॉड है, वो जो सोसाइटी के बाहर रह सकता है। तो भैया ये भी Aristotle क्या करेंगे कि सोसाइटी के बिना तो ह्यूमन रह ही नहीं सकते और उसको एक ऑर्गेनाइजेशन की नीड होती है। तो दोस्तों इसके हमने आज हमने पांच क्वेश्चन जो है डिस्कस किए। आने वाले नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे के पांच या और ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। और यदि आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो आप प्लीज़ SUBSCRIBE कर लें, और यदि आपको ये पसंद आया जो एक्सप्लेनेशन है, एनालिसिस है, तो चैनल सॉरी वीडियो को लाइक करें और शेयर अपने साथियों के साथ जरूर कर दें। अब बात आती है PDF की, कि आपको PDF कहाँ मिलेगी, तो आपको PDF मिलेगी PSIR VIDYANJALI IAS। ये PSIR के लिए अलग से बना हुआ चैनल है, यहाँ पर आपको इसकी सारी जो है PDF मिलती रहेंगी। और PDF इतनी डिटेल में होंगी कि आप वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, कल फिर मिलते हैं नई क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।